Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूं। तो देखिए, उत्तराखंड के महत्वपूर्ण एमसीक्यू की हमारी एक सीरीज चल रही है जिसका पार्ट 26 आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूं। इससे पहले इस सीरीज़ के 25 पार्ट्स हमारे YouTube channel study with aim पर अपलोड कर दिए गए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू इन वीडियोज़ में प्रोवाइड कराए गए हैं। जिन लोगों ने इन वीडियो को नहीं देखा है तो हमारे YouTube channel study with aim पर विजिट करके देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ discuss करेंगे जो कि आपके आगामी uttarakhand police, patwari, लेखपाल, बंदी रक्षक, LDC and other one day exam के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुँच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 6.3 के यहाँ पे ग्रुप मेंबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स, पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज का पहला क्वेश्चन है, किसाऊ बांध परियोजना को किस वर्ष राष्ट्रीय परियोजना घोषित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए, किसाऊ बांध परियोजना जो कि देहरादून जनपद में स्थित है, देहरादून में स्थित है किसाऊ बांध परियोजना, और इस परियोजना को राष्ट्रीय परियोजना घोषित किया गया वर्ष 2016 में। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, किसाऊ बांध परियोजना देहरादून जनपद में टोंस नदी पर, देहरादून जनपद में टोंस नदी पर स्थित है और यह 600 मेगावाट की परियोजना है, जिसकी लंबाई की अगर हम बात करें तो 680 किलोमीटर किसाऊ बांध परियोजना की लंबाई है। किसाऊ बांध बनाने की जो जिम्मेदारी है ये टी एच डी सी यानी टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन को दी गई थी। किसाऊ बांध परियोजना को वर्ष 2016 में राष्ट्रीय परियोजना घोषित किया गया, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माणा गांव में भीम पुल व भीमशिला किस नदी पर स्थित है? देखिए, माणा गांव में भीम पुल व भीमशिला ये स्थित है सरस्वती नदी पर। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। माणा गांव जो कि आपके चमोली जनपद में स्थित है, माणा गांव चमोली जिले में स्थित अंतिम गांव है। चमोली जिले में स्थित अंतिम गांव है माणा गांव। माणा गांव का पुराणों में नाम मणिभद्रपुरी है, मणिभद्रपुरी है इसका पुराणों में नाम, नोट डाउन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। माणा गांव का पुराणों में नाम है मणिभद्रपुरी। देखिए सरस्वती नदी पर बना पाषाण शिला पुल या भीम पुल माणा गांव के पास स्थित है। माणा गांव में भोटिया एवं मार्छा, भोटिया एवं मार्छा, भोटिया या मार्छा जनजाति का ग्रीष्मकालीन आवास स्थल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां पुस्तक के लेखक कौन हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां इस पुस्तक के लेखक हैं भक्त दर्शन। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए भक्त दर्शन पौड़ी के रहने वाले हैं, पौड़ी जनपद के ये रहने वाले हैं और इनका मूल नाम है राज दर्शन। राज दर्शन इनका मूल नाम था। देखिए इनके पिता का नाम गोपाल सिंह है, गोपाल सिंह इनके पिता का नाम था भक्त दर्शन के। भक्त दर्शन ने अपने नाम से जाति सूचक शब्द हटा दिया था। उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में, ध्यान दीजिएगा, उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में इन्होंने भैरव दत्त धूलिया के साथ मिलकर लैंसडाउन से कर्मभूमि, कर्म भूमि नामक जो पत्रिका थी इसका प्रकाशन किया था। भैरव दत्त धूलिया के साथ मिलकर कब? उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट डाउन जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चौबटिया में पर्वतीय शोध केंद्र की स्थापना किस वर्ष की गई? देखिए चौबटिया में पर्वतीय शोध केंद्र की स्थापना की गई वर्ष 1932 ईस्वी में। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। चौबटिया को orchard, orchard country, orchard country कहा जाता है। नोट डाउन कर लीजिए, आर्चर्ड कंट्री कहा जाता है चौबटिया को, जो कि अल्मोड़ा जनपद के रानी खेत में स्थित है। चौबटिया स्थित है अल्मोड़ा जनपद के रानी खेत में और यहाँ पर फल संरक्षण एवं शोध केंद्र भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए गाइस, वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। और आज की ये वीडियो आपको कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्पाइन वन क्षेत्र का विस्तार कितनी ऊंचाई तक पाया जाता है? अल्पाइन वन क्षेत्र का जो विस्तार है ये 2800 से लेकर 3800 मीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए अल्पाइन वन 2700 मीटर से अधिक ऊंचाई में पाए जाते हैं और इनमें प्रमुख वन जो हैं ये हैं देवदार, देवदार, बुरांस और बर्च। अल्पाइन वन में मुख्य रूप से देवदार, बुरांस और बर्च वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहाघाट में मायावती आश्रम की स्थापना किसने की थी? देखिए लोहाघाट जो कि आपके कहाँ पर स्थित है? चंपावत जनपद में, चंपावत जनपद में स्थित है लोहाघाट और यहाँ पर मायावती आश्रम की स्थापना की गई और इस मायावती आश्रम की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है मायावती आश्रम की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने अठारह सौ निन्यानवे में की थी। इस आश्रम को बनाने में मुख्य भूमिका किसकी रही, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, तो नोट कर लीजिएगा। इस आश्रम को बनाने में मुख्य भूमिका एच सेवियर की रही थी। एच सेवियर की मुख्य भूमिका रही मायावती आश्रम को बनाने में। मायावती आश्रम के प्रथम प्रमुख कौन थे, ये भी क्वेश्चन अगर पूछा जाता है तो मायावती आश्रम के प्रथम प्रमुख थे स्वामी स्वामी स्वरूपानंद। नोट डाउन जरूर कीजिएगा गाइज, यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन के साथ और कई क्वेश्चन बता दिए जाते हैं, तो ये भी आगामी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप कॉपी पेन लेके जरूर बैठा कीजिए और इनको नोट डाउन कीजिएगा। मायावती आश्रम के प्रथम प्रमुख थे स्वामी स्वरूपानंद। मायावती आश्रम जो है ये रामकृष्ण मिशन की एक शाखा है। अगला देखिए, कमलेंदुमती शाह को किस वर्ष पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया? देखिए कमलेंदुमती शाह को पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। जन सेवा के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में पद्म भूषण सम्मान से कमलेंदुमती शाह जो है ये सम्मानित की गई। टिहरी रियासत के महाराजा नरेंद्र शाह की महारानी कमलेंदुमती उन्नीस सौ बावन ईस्वी में टिहरी से प्रथम लोकसभा के लिए चुनी गई और ये ऑल इंडिया वुमेन एसोसिएशन की आजीवन सदस्य रही। ऑल इंडिया वुमेन एसोसिएशन की ये आजीवन सदस्य रही। इन्होंने जीवन ज्योति और माई इंप्रेशन, नोट कर लीजिए, जीवन ज्योति और my impression, my impression of America पुस्तक लिखी। जीवन ज्योति और my impression of of America, तो ये पुस्तकें लिखी है कमलेंदुमती शाह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए गाइस, वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक जरूर कर लेना है आपको, और जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ये क्लास आपको डेली रात को आठ बजे मिल जाती है, तो आप इसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा। आप जिन जो लोग उत्तराखंड पुलिस की तैयारी कर रहे हैं और अदर कोई भी उत्तराखंड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। तो डेली रात बज, आठ बजे आपको ये क्लास मिल जाती है, तो ज्वाइन जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट है, अटरिया मेला किस जनपद में आयोजित किया जाता है? अटरिया मेला आयोजित किया जाता है उधम सिंह नगर जनपद में। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
अटरिया मेला उधम सिंह नगर के रुद्रप्रयाग में, सॉरी रुद्रपुर में, उधम सिंह नगर के रुद्रपुर में अटरिया देवी मंदिर में लगता है। और ये मेला जो है अटरिया मेला एक माह तक चलता है, एक महीने तक लगातार ये मेला चलता है और ये उधम सिंह नगर में जनपद में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, द्वाराहाट मंदिरों का जीर्णोद्धार किस वर्ष किया गया? द्वाराहाट मंदिरों का जीर्णोद्धार किया गया वर्ष 1918 ईस्वी में। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए द्वाराहाट को हिमालय की द्वारिका कहा जाता है और देखिए द्वाराहाट मंदिर समूह कत्यूरी राजाओं के कला प्रेम का प्रतीक है और द्वाराहाट को मंदिरों की नगरी भी कहा जाता है। ये सारी चीज़ें ध्यान में रखना है। द्वाराहाट ये स्थित है आपके अल्मोड़ा जनपद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बुग्याल ऊखीमठ गोपेश्वर मोटर मार्ग में स्थित है? तो देखिए ऊखीमठ गोपेश्वर मोटर मार्ग पर स्थित जो बुग्याल है, इस बुग्याल का नाम है चोपता बुग्याल। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। औली बुग्याल की बात करें तो औली जो है ये है आपके चमोली जनपद में। पवाला काट पवाली कांठा बुग्याल है उत्तरकाशी में, उत्तर काशी में स्थित है। और बेदनी बुग्याल है चमोली जनपद में, चमोली जनपद में स्थित है बेदनी बुग्याल और ये राज्य का सबसे बड़ा बुग्याल है, ये भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी नदी को अश्रु जल की नदी कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कर लीजिएगा और आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी और आउट ऑफ ट्वेंटी आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट थे। ऑनेस्टली बताइएगा कितने क्वेश्चन आपके आज की वीडियो को करेक्ट हुए। निम्न में से कौन सी नदी अश्रु जल की नदी, किस नदी को अश्रु जल की नदी कहा जाता है ये आपको बताना है। तो देखिए अश्रु जल की नदी कहा जाता है टोंस नदी को। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। टोंस नदी यमुना की सबसे प्रमुख सहायक नदी है, ये ध्यान रखिए, यमुना की सबसे प्रमुख सहायक नदी है टोंस नदी। यह उत्तरकाशी स्थित बंदरपूंछ पर्वत के उत्तरी ढाल से उत्तरी ढाल के स्वर्गारोहणी ग्लेशियर से निकलने वाली सुपिन नदी, सुपिन नदी व हिमाचल प्रदेश के डोबरा क्वार क्षेत्र से आने वाली रूपिन नदी, सुपिन नदी और रूपिन नदी के मिलने से बनी है। कौन सी नदी? टोंस नदी। सुपिन और रूपिन दो नदियों के से मिलकर बनती है टोंस नदी।
जो कि कुछ दूरी तक तमसा के नाम से जानी जाती है। टोंस नदी कुछ दूरी तक किस नाम से जानी जाती है? तमसा। नोट डाउन कर लीजिए, तमसा के नाम से कुछ दूरी तक जानी जाती है। टोंस नदी उत्तराखंड और हिमाचल का बॉर्डर निर्धारित करती है और इसकी सहायक नदियां हैं खूनीगाड़, खूनीगाड़ व मोनागाड़। खूनीगाड़ व मोनागाड़ इसकी सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गढ़वाल की प्रथम महिला लेखिका विद्यावती डोभाल की पहली रचना कौन सी है? तो देखिए गढ़वाल की प्रथम महिला लेखिका है विद्यावती डोभाल, इनकी पहली रचना है इनमें से अमृत की बूंदें। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए गढ़वाल की प्रथम महिला लेखिका विद्यावती डोभाल, इनका जन्म 1902 ईस्वी को गढ़वाल में हुआ। गढ़वाल में 1902 ईस्वी को इनका जन्म हुआ और ये गढ़वाल की पहली महिला लेखिका, कवयित्री, समाज सेविका और, और विमान परिचायक हैं। ये गढ़वाल की पहली महिला लेखिका, कवयित्री, समाज सेविका और विमान परिचायक हैं। और उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में इनकी पहली रचना अमृत की बूंदें, ध्यान दीजिएगा अमृत की बूंदें इनकी पहली रचना है जो कि उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में गढ़वाली प्रेस देहरादून से प्रकाशित हुई। अन्य रचनाओं की अगर हम बात करें तो इनकी अन्य रचना है पगली का प्रलाप, खंडूरी कुल के खंडूली कुल की विभूतियां, एवरेस्ट के देवता, इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं, ये भी नोट डाउन कर लीजिए आप। अगला देखिएगा, लक्ष्मण झूला पुल के निर्माण की प्रक्रिया कब शुरू की गई? देखिए लक्ष्मण झूला पुल ये स्थित है ऋषिकेश में। लक्ष्मण झूला पुल कहाँ पर है? ऋषिकेश में स्थित है। और इस लक्ष्मण झूले पुल के निर्माण की प्रक्रिया शुरू की गई वर्ष 1927 ईस्वी में। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। लक्ष्मण पुल ऋषिकेश में है जो कि 140 मीटर लंबा व 22 मीटर ऊंचा है। लक्ष्मण झूला पहले जूट रोप ब्रिज था, जूट से बना हुआ रोप ब्रिज था। 1924 ईस्वी में, देखिए 1924 ईस्वी की बाढ़ के बाद यहाँ पर भयंकर बाढ़ आ गई थी 1924 ईस्वी में, और 1924 ईस्वी के बाढ़ के बाढ़ में ये टूट गया था। इस पुल का निर्माण उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में शुरू हुआ था जो कि उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, ध्यान दीजिएगा उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में बनकर तैयार हुआ। और एक अप्रैल, एक अप्रैल 1930 ईस्वी में पुल पर आवागमन प्रारंभ कर दिया गया। तो ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है आगामी एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा ग्राम योजना की शुरुआत उत्तरकाशी में किसके द्वारा की गई? देखिए गंगा ग्राम योजना इसकी शुरुआत कहाँ से हुई? उत्तरकाशी में हुई और उत्तरकाशी में इसकी शुरुआत की थी उमा भारती ने। ऑप्शन फर्स्ट, फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है इस क्वेश्चन का। वीडियो पसंद आ रही है प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि आउट ऑफ ट्वेंटी आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए। नेक्स्ट है, पलेठी के सूर्य मंदिर का निर्माण किसने किया था? पलेठी का सूर्य मंदिर इसका निर्माण किया था कल्याण वर्मन ने। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। पलेठी का सूर्य मंदिर हिंडोला खाल देव प्रयाग, हिंडोला खाल देवप्रयाग में स्थित है और ये सातवीं शताब्दी का सबसे प्राचीन सूर्य मंदिर है। किस शताब्दी का? सातवीं शताब्दी का सबसे प्राचीन सूर्य मंदिर है और ये मंदिर लुलेरा गुलेरा घाटी, नोट डाउन कर लीजिएगा, लुलेरा गुलेरा घाटी में स्थित है। इस मंदिर के शिलापट में कल्याण वर्मन व आदि वर्मन का ब्राह्मी लिपि में लेख मिलता है। किस लिपि में? तो ब्राह्मी लिपि लिख लीजिए, लिपि है इसकी ब्राह्मी लिपि। ब्राह्मी लिपि में कल्याण वर्मन व आदि वर्मन का लेख मिलता है इस मंदिर के शिलापट पर, जो कि ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लता मंगेशकर ने एकमात्र गढ़वाली फिल्म के लिए गाना गाया, उस फिल्म का नाम बताइए। तो देखिए लता मंगेशकर मंगेशकर ने गढ़वाली फिल्म, एकमात्र गढ़वाली फिल्म के लिए गाना गाया और उस फिल्म का नाम है रैवार फिल्म। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। रैवार फिल्म जो कि 1990 ईस्वी में बनी थी। कब बनी थी, किस वर्ष बनी थी, ये भी पता होना चाहिए आपको। 1990 ईस्वी में रैवार फिल्म बनी थी और यह सोनू पंवार, सोनू पंवार द्वारा निर्देशित फिल्म है। तो लता मंगेशकर, इनका हाल ही में निधन हुआ है, तो आयोग द्वारा ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, करंट का क्वेश्चन, मैं इसको करंट से रिलेट करके पूछा जा सकता है, तो आप इसको नोट डाउन जरूर कर लीजिए, आगामी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर मधुली फिल्म की बात करें तो मधुली फिल्म ये कुली वेगार पर आधारित फिल्म है और घर जमाई फिल्म जो है ये गढ़ सबसे गढ़वाल सबसे सफल गढ़वाली फिल्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भरत कवि को ज्योति कराई की उपाधि किसने दी थी? देखिए भरत कवि को ज्योति कराई की उपाधि दी थी जहांगीर ने। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। मान शाह के समय, पंवार शासक मान शाह के समय गढ़वाल कवि भरत था, भरत कवि गढ़वाल का कवि था जिसने मानोदय काव्य की रचना की थी। किस काव्य की? मानोदय काव्य की, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मानोदय काव्य की रचना की थी भरत कवि ने। और देखिए संस्कृत भाषा में इस काव्य की रचना हुई थी। मानोदय काव्य में मान शाह को सूर्य के समान तेजस्वी व राजा बलि के समान दानवान बताया गया है। कवि भरत को जहांगीर द्वारा ज्योति कराई की उपाधि दी गई, ये आपको ध्यान में रखना है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे बताए जाते हैं। हो सके तो आप कॉपी पेन लेके ज़रूर बैठिएगा इनको नोट डाउन करने के लिए, आपके आगामी एग्जाम के लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपको डिटेल क्वेश्चन यहाँ पे दिए जा रहे हैं जो कि आपको आगामी एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेंगे। तो वीडियो पसंद आ रही है आपको लाइक कर लीजिएगा, और जिन लोगों ने अभी भी हमारी YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में, और आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा आज की ये वीडियो आपको कैसी लग रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सर्व संग्रह शास्त्र के लेखक कौन हैं? तो देखिए सर्व सर्व संग्रह शास्त्र के लेखक हैं इनमें से सुदर्शन शाह। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए सुदर्शन शाह ने अपने आप को, सुदर्शन शाह जो है ये अपने आप को सूरत कवि, सूरत कवि के नाम से संबोधित करता था। सूरत कवि कहता था ये अपने आप को। सुदर्शन शाह ने कव, सूरत कवि के नाम पर सभागार ग्रंथ की रचना की। तो ये आपको ध्यान में रखना है, इसने सभा सार, सभासार ग्रंथ की रचना की सात खंडों में। कितने खंडों में? सात खंडों में सभासार ग्रंथ की रचना की थी। सभासार ग्रंथ ब्रज भाषा, सभासार ग्रंथ में किस भाषा का प्रयोग किया गया है ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इस ग्रंथ में ब्रज भाषा का प्रयोग किया गया है, ब्रज भाषा। सुदर्शन शाह का कार्यकाल 1815 ईस्वी से लेकर अठारह सौ उनसठ ईस्वी तक रहा। इसने अंग्रेजों, अंग्रेजों ने इस पर सात लाख रुपए न देने का आरोप लगाकर श्रीनगर अपने अधीन कर लिया था। ये आपको ध्यान में रखना है। सुदर्शन शाह ने 28 दिसंबर 1815 ईस्वी को टिहरी में अपनी राजधानी बनाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बद्रीनाथ मंदिर के लिए गाड़ू घड़ी यात्रा कहाँ से प्रारंभ होती है? तो देखिए बद्रीनाथ के लिए गाड़ू घड़ी यात्रा जो है ये प्रारंभ होती है टिहरी से। ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल राइट आंसर है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहाड़ चोर उपन्यास के लेखक कौन है? तो देखिए पहाड़ चोर नामक उपन्यास के लेखक हैं विद्यासागर नौटियाल। ऑप्शन सेकेंड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
विद्यासागर नौटियाल, इनका जन्म 1933 ईस्वी को टिहरी के टिहरी के माली देवल माली देवल गांव में हुआ था। टिहरी के माली देवल गांव में इनका जन्म होता है। विद्यासागर नौटियाल एक प्रसिद्ध कथाकार, स्वतंत्रता सेनानी एवं कम्युनिस्ट नेता थे, जिन्होंने जीवन भर किसान और ग्रामीण जीवन से जुड़ी समस्याओं, आकांक्षाओं व संघर्षों को अपने साहित्य के माध्यम से मुखरित करते रहे। ये इन्होंने टिहरी राजशाही के विरुद्ध भी संघर्ष किया था। ध्यान दीजिएगा, इन्होंने टिहरी राजशाही के विरुद्ध भी संघर्ष किया था। यमुना के बागी बेटे, यमुना के बागी बेटे, भीम अकेला झुंड में बिछुड़ा, उत्तर बयां है आदि इनकी कुछ प्रमुख कृतियां हैं। ये नोट डाउन कर लीजिए, कुछ प्रमुख कृतियां हैं इनकी। यमुना के बागी बेटे, भीम अकेला झुंड से बिछुड़ा, उत्तर बयां है, इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लीजिए, आगामी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। मोहन गाता जाएगा शीर्षक से उन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी थी। मोहन गाता जाएगा, मोहन गाता जाएगा शीर्षक से इन्होंने अपनी आत्मकथा भी लिखी थी। इन्हें साहित्य सेवा के लिए श्री श्री लाल शुक्ल स्मृति इफ्को साहित्य सम्मान व पहल सम्मान सहित कई सम्मान मिले थे। ओके गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आज की ये वीडियो हमारी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और जिन लोगों ने अभी भी हमारी YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है आपको अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। चलिए मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।